नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं चांद कुबा। दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि हमारे इस चैनल पर UPSC से जुड़ी हुई बहुत सारी सीरीज चलाई जा रही हैं, उनमें से एक एथिक्स की सीरीज है। एथिक्स की सीरीज को कवर करते हुए हम ऑलरेडी वेस्टर्न फिलोसोफर्स को भी कवर कर चुके हैं, कई सारे इंडियन फिलोसोफर्स जैसे कि Chanakya, doctor B R Ambedkar, Rabindranath Tagore, इन सबको हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आज मैंने सोचा कि क्यों ना आपको ईस्ट की तरफ और आगे बढ़ाया जाए, चाइना लेकर चलते हैं। चाइना में हम एक बहुत ही महान फिलोसोफर का नाम सुनते आते हैं, Confucius. आज उनकी फिलॉसफी के बारे में जानेंगे। उन्होंने ये Confucius जो है ये वर्चू एथिक्स के स्कूल से आते हैं। इन्होंने क्या-क्या बातें कही, कौन सी वर्चूज के ऊपर इन्होंने बल दिया, वो आज हम समझने की कोशिश करेंगे और देखते हैं कि इनकी जो सिखाई हुई बातें हैं हमें कैसे जीवन में काम आएंगी। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, इस सेशन में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि डेली बेसिस पे मेरे इन दोनों चैनल्स पे, चांद कुबा इंस्टाग्राम की आईडी है एंड चांद कुबा ऑफिशियल टेलीग्राम का चैनल है, इन दोनों चैनल्स पे UPSC से जुड़ा हुआ काफी सारा रेलेवेंट कंटेंट भेजा जाता है। आप इन चैनल्स को ज्वाइन करके वहां पे उस कंटेंट का लाभ उठा सकते हैं। बात करते हैं Confucius की। जैसे मैंने आपको कहा, कुंग फुई इनको कहा जाता है। ये चाइना में इनका जो जन्म हुआ फ्रॉम 551 यानी कि 551 बीसीई में इनका जन्म हुआ and he was there till 479 BCE। अब ऐसा कहा जाता है कि इनकी जो टीचिंग्स हैं बेसिकली उनको कन्फ्यूशनिज्म कहा जाता है, और इनकी जो टीचिंग्स हैं उसमें इन्होंने पर्सनल एंड गवर्नमेंटल मॉरलिटी के ऊपर काफी ज्यादा एम्फेसिस किया है। रिलेशनशिप्स, सोशल रिलेशनशिप्स कैसी होनी चाहिए, फॉर एग्जांपल फैमिली में रिलेशन कैसी होनी चाहिए, सोसाइटी में हमारी रिलेशन कैसी होनी चाहिए, उसके ऊपर इनका काफी एम्फेसिस है। जस्टिस के ऊपर इनका काफी एम्फेसिस है। सिंसेरिटी, काइंडनेस, ये अभी आपको Virtues में देखने को मिल जाएगा क्योंकि मैं आपको यहाँ पे कौन सी Virtues की बात कर रहा हूँ आपको समझ आ जाएगा। कन्फ्यूशनिज्म में एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज हमें देखने को मिलती है। Confucius ने खुद ही ये डिक्लेयर किया कि भाई देखो, जो नॉलेज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं इसमें मेरा पर्सनल कुछ नहीं है। इन्होंने जिक्र किया 5 क्लासिक्स का। चाइना में there are 5 classics ancient Chinese, आप टेक्स्ट उनको कह सकते हैं। ये 5 जो क्लासिक्स हैं इनमें अलग-अलग मुद्दों पे बात की गई है, जैसे रिचुअल्स के ऊपर बात की गई है, मॉरलिटी के ऊपर बात की गई है, रिलीजन के ऊपर बात की गई है। इनका ऐसा कहना था Confucius का कि जो मैं नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं it is nothing but a reinterpretation of these 5 classics only. I am not telling you something new. मैं सिर्फ उन टेक्स्ट को पढ़ के आपके साथ उन्हीं टेक्स्ट में दिया गया जो नॉलेज है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूं, अपनी भाषा में अपने तरीके से शेयर कर रहा हूं, दैट्स इट। अब जैसे मैंने आपको बताया, ही belong to virtue school of ethics. क्यों? क्योंकि ये कुछ Virtues हमारे साथ शेयर करते हैं और कहते हैं कि अगर हम उन Virtues को धारण कर लेते हैं हम अपने आप एथिकल हो जाएंगे, मॉरल हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं इनके कोर बिलीफ की। इनका कोर कोर बिलीफ ये था कि ह्यूमैनिटी जो है या ह्यूमन बींग्स जो हैं दे आर इनेटली गुड, ये इनहेरेंटली सही होते हैं, अच्छे होते हैं।
क्या कहते हैं? कहते हैं जी as understanding the difference between right and wrong they understand जो ह्यूमन बींग्स होते हैं उन्हें इनहेरेंटली पता होता है कि क्या सही है क्या गलत है। ये कहते हैं जी they are inclined naturally to choose what is right and कहते हैं क्योंकि इन्हें पता होता है क्या सही है क्या गलत है, ये इनेटली अच्छे होते हैं तो ये जाते हैं राइट की तरफ। फॉर एग्जाम्पल कहते हैं जी मान लीजिए आप रास्ते पे जा रहे हैं, रास्ते पे जाते हुए देखा आपने कि एक बच्चा एक कुएं में गिर गया है, एक वेल में गिर गया है, व्हाट विल यू डू? कहते जी आपकी फर्स्ट जो इंस्टिंक्ट होगी वो ये होगी कि या तो खुद जाके उस बच्चे को बचाएं, अगर आप खुद उसमें कूद कर तैरना नहीं आता है या आप उसमें सक्षम नहीं है तो आप क्या करेंगे, शोर मचाएंगे ताकि कोई और व्यक्ति आकर उसे बचाए। यहां आपको सोचना नहीं पड़ता है कि मैं क्या करूं, बचाऊं कि सीधा निकल जाऊं या फिर उसको कैसे छोड़ दूं। सो यहां पर क्या ये कहते हैं जी, इस एग्जाम्पल से आप प्रूव करते हैं कि जो आपकी फर्स्ट इंस्टिंक्ट आई वो यही थी कि भाई उस बच्चे को जो कि सिचुएशन में, गलत सिचुएशन में है, डेंजर में, उसे बचाया जाए। अब इन्होंने ये भी कहा कि मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि उस बच्चे को नहीं बचाता है या कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि राइट एक्शन को चूज नहीं करता है, कहते जी इसमें उसकी गलती नहीं है। कहते जी he is ignorant of what is right and what is wrong. कहते जी उसको पता ही नहीं है कि राइट क्या है क्या गलत है। कहते अगर उसको सही शिक्षा दी जाती, अगर उसे राइट कंडक्ट के बारे में बताया जाता, अगर उसे राइट Virtues के बारे में बताया जाता, तो वो कभी ऐसा नहीं करता, वो कभी गलत की तरफ नहीं जाता, क्योंकि उसे सही बताया ही नहीं गया, क्योंकि उसे सही रास्ता दिखाया ही नहीं गया, सही पढ़ाया नहीं गया, इसलिए वो गलत की तरफ गया है। कहते जी if a such person were educated right action and a proper understanding of world there and their place in it, they would choose the right over wrong. So ये यहां पर इनका कहना है। सो बेसिकली ह्यूमैनिटी में विश्वास रखते हैं, ह्यूमन की इनेट गुडनेस में विश्वास रखते हैं। दूसरा इन्होंने कॉन्सेप्ट ऑफ तियान दिया। अब तियान का मतलब होता है हेवन। इनका ऐसा मानना था कि हेवन या तियान से ही हमें लाइफ मिलती है, तियान हमारी लाइफ को सस्टेन करता है एंड तियान क्योस में एक पीस के, पीस को एक तरह की पीस को लेकर आता है, यानी कि brings order to the world of chaos. तियान इंडिया में भी आप अगर देखेंगे there is this concept of hell and heaven. हमारी भी फिलोसफीज में हेल एंड हेवन है, हमारी भी फिलोसफीज में देयर इज कंसेप्ट ऑफ देवी देवताज, राइट। अब इनकी कंसेप्ट में भी ऐसा ही है, हेवन में इनका ऐसा कहना है जी देवता भी हैं। अब कहता है कि अगर कोई इंसान देवताओं के लिए सेक्रीफाइस करता है, देवताओं को खुश करने के लिए सेक्रीफाइस करता है, कहता है जी जरूरी नहीं है कि उसके द्वारा किए गए इन सेक्रीफाइसेस का कोई रिजल्ट देवताओं को मिले या नहीं, लेकिन हाँ जो व्यक्ति देवताओं को खुश करने के लिए सेक्रीफाइस कर रहा है उसका परिणाम उस व्यक्ति को खुद जरूर मिलेगा।
जरूरी नहीं है कि मैं जिस देवता के लिए सेक्रीफाइस कर रहा हूं, जिस गॉड के लिए या जिस लेट्स से डीटी के लिए सेक्रीफाइस कर रहा हूं, मेरा सेक्रीफाइस उस तक पहुंचे, कहता कोई जरूरी नहीं है। लेकिन हाँ, क्योंकि मैं सेक्रीफाइस कर रहा हूं, इससे मेरे मन में ह्यूमिलिटी आएगी, इससे मेरे मन में जो एरोगेंस है, जो मेरे मन में ये होगा कि यार मैं सबसे बड़ा हूं, कहता वो भाव खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं किसी और की पूजा कर रहा हूं, किसी और को खुश करने की कोशिश कर रहा हूं। कहता जो सबसे बड़ा फायदा है सेक्रीफाइस करने का वो यही है कि हम खुद की रियलिटी को पहचानते हैं, हम में ह्यूमिलिटी आती है। एंड कहता जी we give our ignorance, we it reduces our ego, and this is what he said, right? So कहता जी it helped to check one's concept of self importance, reduced one's ego and encouraged to move from self interest to consider the interest and welfare of others. कहता है ये इसका सबसे बड़ा फायदा है। फिर आगे बढ़ते हैं, इन्होंने जो वर्चूज की बात कही, देखिए दो वर्चूज, अब यहाँ पर जो है कुछ वर्चूज हमें समझनी होंगी जो इन्होंने यहाँ पे दी। इन्होंने कुछ वर्चूज दी, कहते जी Confucius also advocated strict code of ethics one should adhere to in order to maintain uh, middle way of life, right? So इन्होंने क्या क्या वर्चूज दी हैं, चलिए एक बार देख लेते हैं। सबसे पहली वर्चू आती है रेन, दैट इज बेनेवोलेंस। दूसरी है यी, दैट इज राइचुअसनेस। राइचुअसनेस का मतलब, अब देखिए ये जो वर्चूज हैं इनमें से कुछ जो इंपॉर्टेंट वर्चूज हैं वो मैं ऑलरेडी डिटेल में आगे आपके साथ डिस्कस करूंगा, तो सभी यहाँ पे मैं नहीं कर रहा हूं, बट यस आपको सब पता सारी होनी चाहिए। यी का मतलब होता है राइचुअसनेस। राइचुअसनेस का मतलब होता है कि आप केवल वही एक्शन ले रहे हैं जो कि मॉरली सही है, मॉरली जस्ट है, वो एक्शन को लेना, वो है राइचुअसनेस। ली का मतलब है रिचुअल्स, इसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। बेनेवोलेंस को मैं डिस्कस करने वाला हूं। जी का मतलब है नॉलेज। जिन का मतलब है इंटीग्रिटी। इंटीग्रिटी का मतलब क्या है? इंटीग्रिटी का मतलब यह है कि what I believe in, what I feel right, my action should also reflect that. मतलब अगर मैं सोचता हूं कि भाई सच बोलना सही है एंड सच्चाई से मुझे प्यार है, तो मुझे एक्शंस में भी वो रिफ्लेक्ट करना चाहिए कि मैं कभी झूठ नहीं बोलता, झूठ का साथ नहीं देता, हमेशा सच बोलता हूं। इसे हम इंटीग्रिटी कहते हैं। फीलियल पीटी सियाओ मतलब क्या होता है, इसे हम अभी डिस्कस करेंगे। Basically respect for the seniors या रिस्पेक्ट फॉर द अथॉरिटी, वो यहाँ पे है। जोंग मतलब होता है loyalty. Please forgive my pronunciation because these are Chinese words, तो मुझे प्रोनाउंसिएशन uh, इनकी सारी नहीं पता होगी, but yes I can pronounce them well and I can define these things, okay right. So ये मैं आपको यहाँ पे आपको हेल्प करूंगा। जी का मतलब क्या इन्होंने बताया, कंटिजेंसी। ये एक सबसे इंटरेस्टिंग कंसेप्ट मुझे लगा। कंटिजेंसी का मतलब ये है कि भाई देखो, आप ये नहीं कह सकते कि एक एक पर्टिकुलर एक्शन हमेशा सही होगा।
कहते हैं जी गिवन सिचुएशन के हिसाब से एक्शन सही या गलत होता है। फॉर एग्जाम्पल हम वर्चू एथिक्स में भी ऑलरेडी बात करके आ चुके हैं, यूटिलिटेरियनिज्म में भी ये एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था। मान लीजिए आप एक डॉक्टर हैं, डॉक्टर हैं और आप एक पेशेंट को ट्रीट कर रहे हैं, वो पेशेंट हार्ट पेशेंट है, उसे हार्ट अटैक आया था, उसे आपने बचाया है किसी तरीके से। अब कहता है जी उसका बच्चा जो है वो, उसका लड़का जो है वो बाहर गया था दवाई लेने, बाहर एक्सीडेंट हुआ और लड़के की मौत हो गई, बच्चा वापस नहीं आता है, तो पेशेंट आपसे पूछता है वेयर इज माय सन। अब यहाँ पर आपको पता है कि अगर मैंने झूठ बोला इस पेशेंट की लाइफ बच जाएगी, अगर मैंने सच बोल दिया ये पेशेंट अभी मर जाएगा। अब यहाँ पे आप क्या करोगे? तो बहुत सारे आप में से अग्री करेंगे कि हाँ हम क्योंकि उस पेशेंट की लाइफ बचाना चाह रहे हैं तो हम यहाँ पे झूठ बोल देंगे। वही बात यहाँ पर आती है कि कंटिजेंसी को हमें ध्यान में रखना होगा। कहता है जी कोई भी एथिकल डिसीजन आप जब लेते हो, एथिकल डिसीजन सही या गलत कोई ऐसा नहीं है कि आयरन कास्ट में बंधे हुए हैं। कहते हैं जी it depends on contingency, on the situation. Situation के हिसाब से एथिकल होता है एक्शन या फिर अनएथिकल होता है। दूसरा इनका जो आखिरी जो हमारी वर्चू हमें देखने को मिलती है दैट इज जस्टिस ये, एंड वो है कि भाई आपको वही एक्शन लेना चाहिए जो जस्ट हो, जो कि सही हो। अब कुछ जो वर्चूज मैंने आपको कहा कि हम डिस्कस करेंगे इन डिटेल वो देख लेते हैं। सबसे पहली है Z, that is knowledge. Knowledge is the virtue of learning. अभी हमें देखने को मिला कि जब हमने सोक्रेटिस को भी डिस्कस किया था, सोक्रेटिस ने भी तो यही कहा था that knowledge is virtue, and वही चीज हमें देखने को मिलती है यहाँ पर भी that he emphasized on the virtue of knowledge और वर्चू ऑफ लर्निंग। ये कहते हैं कि नॉलेज है तो आप इग्नोरेंस से बच जाएंगे, अगर बिना नॉलेज के आप चल रहे हैं तो you are going to you know in you are going in the drain, but then again आप दूसरों को भी नुकसान पहुंचाने वाले हैं। कहते हैं जी one who is ignorant is in danger of leading a foolish existence and spreading it among other people as well. So ये बहुत ज्यादा जोर देते हैं नॉलेज पे। इन्होंने कहा कि education is not something a man acquires but is a life long process that impacts and shape the very being, purpose and existence of an individual. So basically क्या कह रहे हैं कि एजुकेशन एक एक्टिविटी नहीं है कि जो आपने एक एज के बाद आके खत्म हो गई। एजुकेशन लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है जो कि थ्रू आउट लाइफ आपकी लाइफ को शेप करता है, थ्रू आउट आपकी लाइफ को शेप करता है, आपको नई दिशा दिखाती है, वो है education. So education is a life long learning, ऐसा इनका कहना था। दूसरा है बेनेवोलेंस। बेनेवोलेंस का मतलब होता है, अगेन बेनेवोलेंस का मतलब है कि भाई कंपैशन दिखाना, kindness and empathy towards others. This, this whole philosophy takes central position in Confucius philosophy. And कहते हैं जी बेनेवोलेंस या जिसे इन्होंने रेन कहा, that is the essence of being human.
कहते हैं ह्यूमन होने का असेंस ही यही है कि you are benevolent towards other, you are kind to others, you are empathetical to others, right. So कहते हैं इसका मतलब ही यही है, राइट। अगर आप ह्यूमन हैं तो आपको, आप में ये वर्चू होनी जरूरी है। कहते हैं the man who are Ren is one who desiring to develop himself, develop others. कहता जो रेन वाले व्यक्ति होते हैं, जो बेनेवोलेंट व्यक्ति होते हैं, वो अपने आप को डेवलप करने के लिए दूसरों को डेवलप करते हैं। खुद आप अपने आप ग्रो हो जाओगे अगर आप दूसरों को ग्रो करने में मदद करते हो, दूसरों की सहायता करते हो, उनको आगे बढ़ने में, नेचुरल सी बात है आप अपने आप ग्रो हो जाओगे, ऐसा इनका मानना था। ठीक है, फिर आता है कहता जी being a gentleman does not require a high social rank, a fine appearance or an eloquent manner of speech. Rather it requires that one embody goodness in one's relations with other human beings. So इन्होंने बेनेवोलेंस के ऊपर ये बात कही कि अच्छा इंसान या जेंटलमैन होने के लिए आपको अच्छी अपीयरेंस, अच्छा बोलने का तरीका नहीं चाहिए। क्या चाहिए? कहते जी it requires that one embodies goodness in one's relation with other human beings. आप दूसरों के साथ अच्छे रिश्ते रखें, उससे आप जेंटलमैन बनते हैं, ना कि आपकी अपीयरेंस, आपके बोलने के तरीके से, ऐसा नहीं है। फिर क्या कहते हैं जी, ली, दैट इज रिचुअल। रिचुअल के ऊपर इन्होंने काफी ज्यादा, अ, यहाँ पे एम्फेसिस दिया है, इसे थोड़ा सा समझते हैं। ली का मतलब है आइडियल स्टैंडर्ड ऑफ कंडक्ट, कि भाई हम जब सोसाइटी में रहते हैं, एंड सोसाइटी में रहने का मतलब यही है कि हम अकेले नहीं हैं, we live with other people, it may be various organs of society, it may be our family, it may be our friends, it may be our neighbours, it may be our community. So society में बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, राइट। नाउ कहते हैं जी आप सोसाइटी में कैसे रहते हैं, कैसा आपका कंडक्ट है, उसे हमने ली कह के पुकारा है। कहते हैं जी it is necessary to have a code of conduct which governs the behaviour of humans. Society में रहने के लिए there must be a code of conduct, there must be some rituals, there must be some norms. For example हम डेली बेसिस पे देखते हैं कि भाई हम सोसाइटी में जब रहते हैं, कोई बड़ा हमें मिल जाए, या सुबह उठ के आप अपने फादर मदर को भी मॉर्निंग या गुड इवनिंग बोलते हैं शाम को, तो रिस्पेक्ट करते हैं। There is this norm in the society कि भाई किसी भी तरीके से आप अपनी वैल्यूज को एक्सप्रेस करते हैं, मदद करना या कोई और चीज़ आ गया, ये कोड ऑफ कंडक्ट है जो कि सोसाइटी को स्मूथली रन करने में या सोसाइटी को स्मूथली फंक्शन करने में हेल्प करते हैं। इनका ऐसा मानना है कि अगर ली यानी कि कोड ऑफ कंडक्ट ना हो तो सोसाइटी फंक्शन ही नहीं कर सकती। इनफैक्ट ये कहते हैं कि बाकी सारी Virtues जो है वो वर्थलेस हो जाएंगी if there is no Li, there is no code of conduct, क्योंकि बाकी सारी Virtues को आप एक्सप्रेस करते हैं ना कोड ऑफ कंडक्ट से। अगर कोड ऑफ कंडक्ट ही नहीं बनाया तो Virtues जो है वो सिर्फ माइंड में कंसेप्ट बन के रह जाएंगे।
तो ये क्या कहते हैं, चलिए पढ़ते हैं। कहते हैं जी existence of proper conduct would guarantee a harmonious society and would serve the foundational of a stable society. Virtue will go astray if they are not contained by lee. ठीक है, कहते हैं जी respect without lee becomes tiresome, caution without lee becomes timidity, courage without lee becomes disorderly conduct and straightforwardness without lee becomes rudeness. So यहाँ पर अगर कोड ऑफ कंडक्ट ना हो तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हो गए, आप बड़ों के साथ भी बदतमीजी से बात कर सकते हैं क्योंकि स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, सही तरीके से आपको बात करनी नहीं आ रही। आपकी अगर बात कड़वी भी है उसे आपको, क्योंकि बड़ों के साथ आप एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड हो गए तो आपकी सही बात भी रूडनेस मानी जाएगी। अगर आप सही बात पे हैं लेकिन स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, किसी के साथ भी आप रूड हो जाएंगे। इसी तरह से कहते हैं जी अगर आप करेजियस हैं but then there is no code of conduct कि कैसे करेज को शो करना है, किसके सामने आपको कंट्रोल में रहना है, किसके सामने आप करेज दिखा सकते हो। तो कहते हैं जी अगर कोड ऑफ कंडक्ट नहीं होगा तो करेज आप हर एक के सामने दिखाना शुरू कर दोगे। What will happen, disorderly conduct. कोई गरीब है, कोई लाचार है, उसके सामने भी आप करेज दिखाना शुरू कर दोगे, जरूरत नहीं है, राइट। तो डिसऑर्डरली कंडक्ट आ जाएगा। सो कहता है जी वर्चूज जो हैं वो एस्ट्रे हो जाएंगी, वो मीनिंगलेस हो जाएंगी without code of conduct. Code of conduct हमें बताता है कि कहां पे कैसे व्यवहार करना चाहिए। सो कहता है जी so lee informs about about how and on what occasions these virtues are to be applied. ठीक है, चलिए अब फीलियल पीटी का मतलब क्या है? फीलियल पीटी का मतलब होता है टू ऑनर और रिस्पेक्ट आवर एल्डर्स. कहते हैं जी आपसे जो भी बड़े हैं, आपके पेरेंट्स हैं, आप उनकी कदर करो, उनकी बात मानो। एक छोटे भाई को एक बड़े भाई की बात माननी चाहिए, इसी तरह से बच्चों को अपने माता पिता की बात माननी चाहिए एंड अथॉरिटी को आपको ओबे करना चाहिए, राइट। सो वो उसे हमने कहा फीलियल पीटी। कहते जी अगर एक परिवार में फीलियल पीटी है तो क्या होगा, the family would live harmoniously and one would soon have whole community of contented people. अगर सारे ही जो है फैमिलीज में हमें ये वर्चू दिखने को मिल जाए, ठीक है। There will be no need for oppressive government और laws if if this is this is followed by all. ठीक है, चलिए कहते जी if the people be led by the laws, uniformity sought to be given them by punishment, they will try to avoid avoid punishment. कहता है जी अगर इंसान सिर्फ और सिर्फ कानून के हिसाब से जीने लग जाए, कानूनों के हिसाब से ही जिए, यानी कि कानून को फॉलो करने के लिए ही अपने आप को सही रखें या सही कदम उठाएं, कहता है पनिशमेंट से बचने के लिए वो कानून को फॉलो कर लेंगे, लेकिन सही और गलत के लिए उनके मन में कोई शेम की भावना या शर्म की भावना नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल, आप दूसरों को गाली नहीं दे रहे क्योंकि आप पनिशमेंट से डरे हुए हो, आप दूसरों को मार नहीं रहे क्योंकि you are afraid of punishment, but then otherwise you have no shame in abusing persons, you have no shame in killing और हार्मिंग अदर्स। कहता जी इस तरह की सोसाइटी स्टेबल सोसाइटी नहीं रह सकती। कहता जी if they are led by virtue, And uniformity to sought to be given to them by the rules of propriety, they will have the sense of shame, moreover will become good. कहते जी if you live a virtuous life, तो आप दूसरों को गलत इसलिए नहीं करोगे क्योंकि आप पनिशमेंट से डरते हो, because this is your nature, this is your propriety and there you will have that shame in you कि भाई मुझे गलत नहीं करना है, गलत करूंगा तो शर्मिंदगी होगी, शर्मिंदगी से बचने के लिए आप गलत नहीं करोगे इफ यू आर वर्चुअस। ठीक है ना। कहते जी do not do unto others what you do not want done to yourself. Now this is one thing which we have seen throughout the ages. ये प्रिंसिपल बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिला है कि भाई आप जो खुद के साथ नहीं होने देना चाहते दूसरों के साथ भी मत करो। अगर आप नहीं चाहते कि कोई आपको आके गलत बोले, दूसरों को गलत नहीं बोलो। कोई नहीं चाहता कि आपको भी कोई चीट करे, दूसरों को चीट मत करो। एंड ये चाहे कांट हो, चाहे उससे पहले हमें एंशिएंट इंडिया में भी देखने को मिलता है, हमारे स्क्रिप्चर्स में भी देखने को मिलता है ये प्रिंसिपल। सो बहुत ही कॉमन, बट देन अगेन देखने को मिल रहा है कि यूनिवर्सल प्रिंसिपल है, वेस्ट में भी है, ईस्ट में भी है, इंडिया में भी है। The principles of succession should not be based on blood lines but on moral merits. क्या कहते हैं? कहते जी जो लीडरशिप है ये नहीं होना चाहिए कि नेता का बेटा नेता बनेगा या पुलिस का बेटा पुलिस बनेगा, अफसर का बेटा अफसर बनेगा, because they are sons, they are getting the things in hierarchy, I mean they are getting the things in because of their blood system. कहता है ऐसा नहीं होना चाहिए। कहता होना क्या चाहिए, मेरिट के बेसिस पे इनहेरिटेंस होनी चाहिए। कहता जी the statement advocates for a system in which leadership roles are filled by individuals who have the who have demonstrated their worthiness through their moral conduct and qualifications rather than simply inheriting power due to their family background. So कहता है जी सिर्फ फैमिली बैकग्राउंड के बेसिस पे आपको पावर मिल जाए वो ठीक नहीं है। होना क्या चाहिए, आप क्योंकि अपना मोरल कंडक्ट से दिखाएंगे कि भाई I am worthy to get this position, तब जाकर अगर आपको वो पोजीशन मिलती है देन इट इज फाइन। तो ये चीज़ है यहाँ पर हमें Confucius से देखने को मिली। ये कुछ Virtues थी जो आज हमने डिस्कस की। आई होप कि ये सेशन आपको पसंद आएगा, वीडियो आपको समझ आए, लाइक करें, शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगले सेशन में फिर मिलेंगे। Till then thank you, have a great day ahead.